नमस्कार दोस्तों, Mechanical Gyaan यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे कि बियरिंग की क्लियरेंस क्या होती है और ये कितने प्रकार की होती है। दोस्तों आज हम इस वीडियो में इसको प्रैक्टिकली देखेंगे। दोस्तों ये जो बियरिंग की इनर रेस है और ये है बियरिंग की आउटर रेस, और इसके बीच में यहाँ पे है इसकी जो रोटेटिंग बॉल जो बियरिंग के अंदर रोटेट करती है, जिसको हम रोटेटिंग एलिमेंट्स भी बोलते हैं। तो इनके बीच में जो क्लियरेंस होती है, यानी इनके बीच में जो प्ले होती है, यहाँ पे अगर हम इसको इस ऐसे हिलाएंगे तो जो प्ले हमको महसूस हो रही है उसको हम बियरिंग की क्लियरेंस बोलते हैं। तो जो बियरिंग की क्लियरेंस है वो दो प्रकार की है। तो सबसे पहले तो है रेडियल क्लियरेंस और दूसरी है एक्सियल क्लियरेंस। तो सबसे पहले हम रेडियल क्लियरेंस देख लेते हैं। तो यहाँ पे गाइज अगर हम इसको ऐसे पकड़ेंगे इनर रेस को, और इसको अगर हम ऊपर नीचे ऐसे ऐसे ऊपर नीचे हिलाएंगे तो जो प्ले हमको महसूस हो रही है, यानी ऊपर नीचे जो प्ले हमको इसको महसूस हो रही है उसको हम रेडियल क्लियरेंस बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, यानी इन बॉल के बीच में जो प्ले है ऊपर नीचे की प्ले, उसको हम रेडियल क्लियरेंस बोलते हैं। और इसके बाद है दोस्तों एक्सियल क्लियरेंस। एक्सियल क्लियरेंस दोस्तों ये है, जैसे हम इसको इनर रेस को पकड़ेंगे और इसको हम आगे पीछे मूव करेंगे ऐसे, यानी इधर उधर मूव करेंगे, तो ये जो इधर उधर की जो मोमेंट है इस क्लियरेंस को बोलते हैं हम एक्सियल क्लियरेंस। ऊपर नीचे की जो क्लियरेंस है उसको बोलते हैं रेडियल क्लियरेंस, और ये जो आगे पीछे की मोमेंट है इसको बोलते हैं हम एक्सियल क्लियरेंस। तो दोस्तों आज की शॉर्ट वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दें। Thanks for watching.